हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल judiciary IQ पर। मेरा नाम है दिव्यांशी चंद्रा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मैं यहाँ पर। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर बार बार आते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पर आप सभी के लिए एड्रेस करने के लिए आई हूँ। आप जैसे कि देख सकते हैं मेरे पीछे लिखा है beginners strategy for aspiring जजेस। अब यहाँ पर मेरे पास बहुत बार सवाल आता है स्टूडेंट्स का कि मैम अभी हम लॉ कर रहे हैं या फिर मैम हमने ग्रेजुएशन कर ली है, अगर हम एलएलबी में एडमिशन लें तो क्या हम judiciary की तैयारी कर सकते हैं। कुछ बच्चों का सवाल आता है कि मैम हमने यहाँ पर लॉ कर लिया लेकिन कॉलेज में हमारे कुछ ऐसा पढ़ाया नहीं गया है, तो हमें यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, judiciary की तैयारी को कैसे करना चाहिए। तो देखिए, अगर इनमें से किसी भी कैटेगरी में या किसी भी स्टेट में आप फॉल कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पर बिगिनर वाले लेवल पर आ जाते हैं कि मतलब आपको शुरुआत से शुरुआत करनी है। आपने अगर कॉलेज में बहुत अच्छे से पढ़ाई करी भी है तो भी देखिए एक चीज़ होती है, डिफरेंस होता है कि जब हम एकेडमिकली चीज़ों को पढ़ते हैं, कॉलेज के लेवल पर पढ़ते हैं तो थिंग्स आर डिफरेंट। लेकिन जब हमें judiciary के लिए तैयारी करनी है, भाई जाहिर सी बात है कि लॉ कॉलेज में है, एग्जाम क्लियर करना है, पास होना है, तो उसके हिसाब से आंसर राइटिंग कर ली, नंबर आ गए, हम पास, राइट। लेकिन जब आपको जज बनना होता है तो आपको अपना जज वाला दिमाग लगाना होता है, जज की तरह सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है, एक अलग ही डेप्थ चाहिए आपको, एक अलग ही आपको यहाँ पर ना गहराई चाहिए यहाँ पर स्थिरता लाने के लिए। जो चीज़ जितनी गहरी होती है ना वो उतनी स्थिर होती है। ज्ञान का भी ऐसा ही है और कानून के ज्ञान का तो स्पेशली ऐसा ही है कि आपको ज्ञान तो पूरा का पूरा ही चाहिए, नींव सबसे मजबूत होनी चाहिए आप सभी की। अब यहाँ पर मैं आप लोगों से बहुत दिन से वादा भी कर रही थी कि अगर बिगिनर लेवल पर हैं तो आप तैयारी कैसे कर सकते हैं। देखिए, आप अगर बिगिनर लेवल पर हैं तो सही बात है, आपको शुरुआत शुरुआत से करनी पड़ेगी, स्टार्टिंग से आपको यहाँ पर लॉ की तर-, लॉ की पढ़ाई करनी पड़ेगी। तैयारी तो आपकी एक आप कह सकते हैं उसी रूटीन में होगी। सबसे पहली चीज़ है आपकी कि आपको यहाँ पर सारे सब्जेक्ट्स देखने पड़ेंगे। लेकिन ऐसे तो भाई हमने एलएलबी के टाइम पर इतने सब्जेक्ट्स पढ़े हैं, किसको देखना है और किसको कितना वेटेज देना है कैसे समझ में आएगा कि judiciary के लिए मेजर सब्जेक्ट कौन सा है, माइनर सब्जेक्ट कौन सा है, आखिर इन सारी चीजों को हम समझेंगे कैसे, जानेंगे कैसे। Let me tell you one thing, सबसे पहला एक काम करिए कि अपने लिए आप चुन लीजिए कि आपको कौन सा स्टेट का एग्जामिनेशन देना है, यानी कि कौन सा स्टेट आपके लिए नंबर वन प्रेफरेंस का है। स्टेट चुन लेने का मतलब ये नहीं है कि बाकी स्टेट की एग्जामिनेशन नहीं देने हैं। चुनने का मतलब ये है कि सबसे पहले यहाँ पर डिसाइड कर लीजिए, एक स्टेट को अपने आप खुदा मान लीजिए कि आपको यहाँ पर जज बनना है बाय हुक और बाय क्रुक, जैसे भी जितनी भी मेहनत करनी पड़ेगी आप करेंगे इसके लिए। स्टेट डिसाइड करना पड़ेगा।
स्टेट डिसाइड करने से क्या होता है, हमें एक लक्ष्य मिल जाता है। अगर हम यहाँ पर हाफाजार्ड रहें कि इंडिया में हमें तो कहीं भी जज बनने को मिले, हम बन जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। फुटबॉल जो होते हैं ना, फुटबॉल जो खेला जाता है, जो क्रिकेट खेला जाता है, मैदान बहुत बड़ा होता है, खिलाड़ी बहुत होते हैं, लेकिन चौके और छक्के सबके नहीं लगते हैं। You should have a goal. अगर कोई बैट्समैन सोचे कि इस बॉल पर मुझे चौका लगाना है, इस बॉल पर मुझे छक्का लगाना है, तो शायद वो आउट भी हो सकते हैं। ठीक है, ऐसा होता है, ऐसा मेंटली ऐसा होता है। तो जो बैट्समैन होते हैं वो सोच करके उतरते हैं कि मुझे आज इतने रन स्कोर करने हैं, मुझे अपनी टीम को जिताना है। इंडिविजुअल स्कोर के बारे में वो बाद में सोचते हैं, पहली चीज उनकी टीम होती है। तो एक लक्ष्य होना चाहिए आपके लिए। फॉर एग्जाम्पल आपने सोच लिया कि आपको दिल्ली में जज बनना है, आपको एमपी में जज बनना है, आपको यूपी में, बिहार में, किसी भी स्टेट में जज बनना है। स्टेट डिसाइड हो गया, बहुत बढ़िया बात। अब अगली चीज क्या करनी है, अगली चीज हमें पढ़ाई पे लग जाना है। हमें यहाँ पर सब्जेक्ट्स को उठा करके देखना है। सब्जेक्ट्स को उठा करके कैसे देखेंगे? सबसे पहले हमें यहाँ पर रेफर करनी है सभी सब्जेक्ट्स की बेयर एक्ट्स। पहले तो आपका जो प्रेफरेंस वाला स्टेट है ना, उस स्टेट के जो भी सब्जेक्ट्स हैं उन सभी की आप बेयर एक्ट उठा लीजिए। क्योंकि देखिए, मैं judiciary की पढ़ाई के लिए आपको कभी भी किताबें रिकमेंड नहीं करूंगी। मैं अपने किसी स्टूडेंट को बुक्स रिकमेंड नहीं करती हूँ, क्योंकि रेफरेंस बुक जो होती है ना, वो एकेडमिक लेवल के लिए होती है, जब आप एलएलबी पढ़ रहे हैं, एलएलबी कर रहे हैं, जब आप सब्जेक्ट को पहली बार पढ़ रहे हैं। जब आप judiciary की तैयारी करना शुरू करते हैं तो आपके लिए बस एक ही बाइबल है, and that is your bare act. Reference books जो भी लिखी गई है, बनाई गई है, वो सारी बेयर एक्ट के आधार पर ही है। बेयर एक्ट के बिना तो है नहीं। तो जो फाउंडेशन है वो बेयर एक्ट से ही है, और आपको फ्यूचर में जो भी डिसीजंस देने हैं, जो भी जजमेंट्स देने हैं, सब कुछ आप बेयर एक्ट के आधार पर ही देंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी कमांड बिठानी है सारे बेयर एक्ट्स पर। कमांड कर लेना है आपको, बिल्कुल इसको हृदय में उतार लेना है, पूरा इसको कवर कर लेना है। जब आप कमांड कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर तीसरी चीज जो आपको करनी है वो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट, एक एक सब्जेक्ट होता जाए तो आपको यहाँ पर एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी होगी। स्टार्टिंग में तो डेली नहीं हो पाएगा, लेकिन कोशिश करनी है कि जितना जल्दी से जल्दी हो जाए डेली आपको कम से कम यहाँ पर पंद्रह, बीस या तीस एमसीक्यूज, अगर आप ज्यादा कर सकते हैं, पचास सौ कर सकते हैं और भी अच्छी बात है। डेली आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद क्या करना है, हर हफ्ते कम से कम, हफ्ता मिनिमम है, हफ्ते में एक बार तो करना ही करना है, उससे ज्यादा कर सकते हो उससे ज्यादा करिए, अगर डेली कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। करना है आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, क्योंकि आंसर राइटिंग एक ऐसी चीज है ना कि एक दिन में नहीं आ जाएगी। अगर आप यहाँ पर आंसर लिखना देख रहे हैं कि आपको कैसे आंसर लिखना है, क्योंकि judiciary के लिए आंसर लिखने के लिए आपको स्किल्स चाहिए। कुछ लोग नेचुरली बहुत अच्छे होते हैं, आंसर वो बड़े अच्छे से लिख लेते हैं, बहुत अच्छा डिस्क्राइब कर लेते हैं। लेकिन एक बात ये है, judiciary में आपको मिनिमम से मिनिमम वर्ड्स में ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देना है, कम से कम शब्दों में अपनी पूरी की पूरी बात एग्जामिनर के सामने रखनी है और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स एग्जामिनर से निकलवाने हैं। क्यों? क्योंकि भाई प्रीलिम्स आपका हो गया छटाई वाला एग्जामिनेशन, जिसमें लोगों को छांट दिया जाएगा, मैक्सिमम पोर्शन छट जाएगा। लेकिन जो मेंस का एग्जामिनेशन होता है वो आपका सिलेक्शन का एग्जामिनेशन होता है। आपके जो मेंस के मार्क्स होते हैं वो इंटरव्यू में काउंट होते हैं, जिससे आपकी रैंक निर्धारित होती है कि आप कौन सी रैंक पाएंगे। दैट्स वाई आपको मेंस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है, आपको एग्जामिनर से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर निकलवाने हैं। क्यों? क्योंकि भाई एग्जामिनर की मानसिकता ये है कि मैं कहाँ-कहाँ पर इनके मार्क्स डिडक्ट कर लूँ, कहाँ-कहाँ पर इनके नंबर काटे जा सकते हैं, कम करे जा सकते हैं, तो वहाँ-वहाँ पर वो आपके नंबर कम करेंगे। लेकिन आपको क्या करना है, आपको रिवर्स साइकोलॉजी करनी है और जहाँ-जहाँ पर आप ज़्यादा नंबर निकलवा सकते हैं, आपको ज़्यादा नंबर निकलवाने होंगे। ये एक चीज़ है जो आपको समझनी पड़ेगी और ये कला आने में कम से कम कुछ नहीं तो आपको 100-150 आंसर तो लिखने पड़ेंगे। जब आप 150-200 आंसर लिख लेंगे ना, उसके बाद आपका हाथ सेट हो जाएगा। 2 नंबर के लिए कितना लिखना है, 3 के लिए कितना लिखना है, 5 के लिए कितना लिखना है, 10 के लिए कितना लिखना है। आंसर राइटिंग के साथ साथ उसके बाद आपको यहाँ पर जो एक तैयारी करनी होगी वो आपको यहाँ पर लैंग्वेज पेपर की भी तैयारी करनी पड़ेगी। लैंग्वेज पेपर में अगर आप कोई रीजनल स्टेट का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो इंग्लिश होगा आपका और आपकी जो भी रीजनल लैंग्वेज है वो होगी। अदरवाइज आपकी यहाँ पर हिंदी होने वाली है। जो इतने आपके इधर के स्टेट्स हो गए, हिंदी स्पीकिंग स्टेट जो है वहाँ तो सब हिंदी ही है, ठीक है। तो या तो इंग्लिश लैंग्वेज होगी, मतलब इंग्लिश तो होगी ही होगी, हिंदी होगी या फिर आपकी रीजनल लैंग्वेज होगी। तो आपको यहाँ पर उसका भी ध्यान रखना है क्योंकि भाई रीजनल लैंग्वेजेस लिखने की, हिंदी लिखने की हमारी उतनी हैबिट नहीं होती है और उसमें टाइम लगता है, सोच सोच के लिखने में समय लग जाता है। अगर मेरी बात पर यकीन नहीं है, लिख करके देखिएगा। आप खाली अपना नाम ले लीजिए, जैसा उस मूवी में भी दिखाया है, खाली अपना नाम ले लीजिए और अपने नाम पर अपनी रीजनल लैंग्वेज में, चाहे हिंदी हो, चाहे बंगाली हो, आसामीज हो, कोई सी भी लैंग्वेज हो, उसमें अपने नाम पर ऐसे लिख करके देखना आप कितना लिख पा रहे हो और कितना समय लग रहा है। इंग्लिश में नहीं लिखना है, ठीक है, इंग्लिश में भी करके देखना समय लगेगा। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि समय लगता है। और आपको यहाँ पर लैंग्वेज में क्या करना होता है, ट्रांसलेशन, ऐसे राइटिंग, प्रेसे राइटिंग, ये सारी चीज़ों में आपको निपुण होना पड़ेगा। उसके बाद द नेक्स्ट थिंग इज कि आपको यहाँ पर जजमेंट राइटिंग वगैरह भी करनी है। जजमेंट राइटिंग वगैरह पे भी आपको पूरा ध्यान देना है, चार्ज फ्रेमिंग कैसे होती है वगैरह वगैरह। उसके साथ आपको यहाँ पर क्या करना है, पीवाईक्यूज भी देखने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे आए थे, और उनको पूरा का पूरा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसको आप छोड़ नहीं सकते हैं। मैं मानती हूँ कि अब ट्रेंड जैसा कुछ नहीं रह गया किसी स्टेट का, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस तो हमें हर तरह से करनी है, हर चीज़ पर ही करनी है। उसके बाद आपका जो भी स्टेट है, आप जिस भी स्टेट का एग्जामिनेशन दे रहे हैं, उसके कुछ ना कुछ लोकल लॉज होंगे, मतलब कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होंगे जो सिर्फ और सिर्फ उसी स्टेट में आते हैं, आपको वो सारे भी कवर करने पड़ेंगे। जी हाँ, अगर आपको बिगिनर लेवल से तैयारी करनी है, बहुत सारे लोग बेटा पता है क्या होता है, प्रीलिम्स देते हैं, मेंस देते हैं, किसी ना किसी कारण से जब लगता है तैयारी में कमी है, कुछ प्रॉब्लम है, किसी वजह से सफलता नहीं मिल रही है, वो फिर से बिगिनर लेवल पर आते हैं, वो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। ये सांप सीढ़ी की तरह ही है कि अगर यहाँ पर सांप ने काटा तो जहां पर सांप की पूंछ छोड़ रही है वहां पर वापस आना पड़ेगा और दोबारा से तैयारी करनी पड़ेगी, रीस्टार्ट करना पड़ता है।
अब यहाँ पर अगर आप बिगिनर लेवल पर हैं, बहुत ही अच्छी बात है, तैयारी को आप अपने अपने अश्योर कर सकते हैं। कैसे अश्योर कर सकते हैं? तो देखिए मैंने जितनी चीज़ें यहाँ पर बताई, आराम से अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो यहाँ पर दो से तीन साल लगता है पढ़ने में, तैयार होने में और एग्जामिनेशन दे करके क्लियर करने वाले लेवल तक आने में। आप पहले भी कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों ने पहले भी करा है, लेकिन बहुत सारे लोगों को समय भी लग जाता है, छः छः सात सात साल भी लग जाते हैं क्लियर करने में। तो डीमोटिवेट करने जैसा कुछ नहीं है, हर किसी की स्पीड अपनी अपनी होती है। लेकिन आप सभी के लिए ये तो मैंने चीज़ें बता दी, अब आप खुद से करना चाहते हैं खुद से कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको यहाँ पर एक सही दिशा मिल जाए, कोई हो जो आपके सर पे बैठ करके करवाए कि आज के एमसीक्यूज ये हैं, आज के नोट्स ये हैं, इस हफ्ते की आंसर राइटिंग ऐसे करनी है, आपकी डेली क्लासेस आपको बताया जाए कि आंसर राइटिंग कैसे करनी है और आज आपको किस चीज़ का आंसर लिखना है, उसके बाद आपका प्रीलिम्स में आपका मॉक टेस्ट करवाया जाए, प्रीलिम्स की पूरी तैयारी अलग से करवाई जाए, जिस भी स्टेट का एग्जामिनेशन आ रहा है उसका क्रैश कोर्स आपको अलग से प्रोवाइड करा जाए जिसमें आपको सारे लोकल लॉज भी मिलेंगे, आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। उसके साथ साथ यहाँ पर आपका जब प्रीलिम्स हो जाए फिर मेंस की पूरी तैयारी करवाई जाए, आंसर राइटिंग करवाई जाए, उसके साथ साथ जब मेंस भी हो जाए तो इंटरव्यू में भी आपके मॉक टेस्ट करवाए जाए और आपकी तैयारी कराई जाए इंटरव्यूज़ के लिए, ताकि आपका सिलेक्शन पक्का हो सके। तो ऐसा एक रास्ता मेरे पास है स्टडी I Q judiciary की ओर से आप सभी के लिए, और वो रास्ता ये है विजय पथ। आपको क्या करना है, अपना ब्राउजर ओपन करना होगा, गूगल आ गया, सर्च करना है स्टडी I Q, पहले लिंक पर आ जाइए स्टडी I Q I E S पे। जब आप इसको क्लिक करेंगे ना, यहाँ पर देखिए सर्च में सर्च कर लीजिए judiciary, जैसे ही लिखेंगे judiciary वैसे ही आप सभी के लिए सबसे ऊपर आ जाएगा Vijay Path judiciary life foundation batch. इस बैच में क्या-क्या मिलता है, पीडीएफ ओपन करिए, यहाँ पर व्यू पीडीएफ पे क्लिक करके आपको इंटरव्यू गाइडेंस और मेंटोरशिप जजेस के द्वारा मिलेगा, जो सेलेक्ट हो चुके हैं वो आपको यहाँ पर मेंटोर करेंगे, गाइड करेंगे। एक स्पेशल किट मिलेगी आपको जिसमें आपको सारे केस लॉस की मैगजीन मिल जाएगी, आपको सिलेबस मिल जाएगा सारे स्टेट्स का एग्जामिनेशन का। उसके साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो मिलने वाली हैं, जैसे कि सब्जेक्ट्स के आपको वेल डिफाइंड फ्लो चार्ट्स मिल जाएंगे जो पढ़ने में, रिवाइज करने में बड़े मददगार होते हैं। हर महीने आपके ऑनलाइन मॉक टेस्ट होते हैं और ऑफलाइन भी होते हैं। आप चाहें तो अपने घर के कंफर्ट से ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं और आप अगर चाहें तो आप ऑफलाइन सेंटर पर जाकर के भी दे सकते हैं। न्यू दिल्ली में भी इसका सेंटर है स्टडी I Q का और प्रयागराज में भी। आप वहां पर जाकर के ऑफलाइन एकदम एग्जामिनेशन की फीलिंग के साथ मॉक टेस्ट दे सकते हैं हर हफ्ते के लास्ट संडे को। उसके साथ सक्सेस अश्योरेंस है, कैसे हम यहाँ पर आपको जो बैच प्रोवाइड करते हैं वो आपका थर्टी मंथ्स का होता है, that is ढाई साल का, है ना। ढाई साल में एक साल तो पूरे के पूरे जो बारह महीने होते हैं उसमें आपका लाइव कोर्स चलता है, लाइव फाउंडेशन क्लासेस चलती हैं, सारी क्लासेस आप लाइव अटेंड करिए।
उसके बाद बाकी का जो समय है, 13 महीने का जो समय है, उसमें आप जितनी बार उन लाइव क्लासेस को देखना चाहते हैं, दोहराना चाहते हैं, रिपीट करना चाहते हैं, रिवाइज करना चाहते हैं, कर सकते हैं। अपनी तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़नी है। आपके पूरे 30 महीने के लिए आपको मेंटोरशिप मिलेगी, उसके लिए बेफिक्र रहना है आप सभी को। आपको वन टू वन मेंटोरशिप मिलेगी, 100% मिलेगी। क्या होता है, मान लीजिए इस 2.5 साल के बाद भी अगर आपका प्रीलिम्स नहीं होता है, चिंता का विषय तो है ही। अगर आपका प्रीलिम्स नहीं होता है तो हम देखेंगे, स्टडी आईक्यू देखेगा कि अगर लाइव क्लासेस में आपकी अटेंडेंस रही है 80% से ज़्यादा, मतलब कि आप लाइव क्लासेस में बने रहते थे, आप पार्टिसिपेट करते थे, you were active, तो आपको हम यहाँ पर 30 महीनों के बाद, 2.5 साल होने के बाद 1 साल की एक्स्ट्रा लाइव क्लासेस की वैलिडिटी देंगे, लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे। अगर यहाँ पर कुछ छूट गया है, कुछ और आ रहा है, कोई चीज़ें मिस हो रही हैं, भूल गए हैं, तो उन सभी चीज़ों को जो धूल जम गई है ना, धूल की परत है ना, उसको साफ करा जाएगा लाइव क्लासेस के माध्यम से। और इस प्रकार से आपकी सक्सेस श्योर करते हैं। आप ही बताइए, क्या कोई भी ऐसा एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, जो इतनी चीज़ें सोच रहा हो हर एक एस्पिरेंट के लिए? हम यहाँ पर बस सिलेक्शन की लिस्ट देखना चाहते हैं, यहाँ पर आपकी तस्वीर देखना चाहते हैं। ये सारे फैकल्टीज ना आप सभी के लिए लगे हुए हैं, आप सभी के लिए चाहते हैं कि बस आप यहाँ पर तैयारी कर लीजिए। और देखिए, ये विजयपथ बैच है, अभी फिलहाल यहाँ पर सेल चल रही है तो आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा। 30 नवंबर तक एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि 30 नवंबर को शाम को 4 बजे से क्लासेस है। लेकिन अगर ये वीडियो आप पर तक बाद में भी पहुंच रही है तो जैसा मैंने बताया था, स्टडी आईक्यू में जाकर के सर्च करना judiciary, और सबसे पहले नंबर पर जो बैच आएगा वो हमारा लेटेस्ट बैच होगा। डिस्काउंट देखो, सेल कभी-कभी होती है तो डिस्काउंट तभी होता है, लेकिन फिर भी जो आपकी कोड आपकी स्क्रीन पर स्क्रॉल कर रहा है ना, किसी भी समय पर सबसे ज़्यादा डिस्काउंट आपको इसी कोड से मिलेगा। अगर इस कोड से डिस्काउंट ज़्यादा आपको किसी कोड से नहीं मिलने वाला है, इस बात को ध्यान रख लीजिएगा। नीचे आएंगे, हमारा फंडा क्या है? हमारा फंडा है भाई, सक्सेस के लिए फाउंडेशन की तैयारी अलग करवाओ, प्रीलिम्स के लिए अलग कराओ, मेंस के लिए अलग कराओ और इंटरव्यू के लिए अलग कराओ। नीचे आएंगे तो पूरा सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है, IPC, BNS, evidence act, BSA, CrPC, BNSS, CPC, contract act, constitution, Hindu law, पूरा का पूरा जीएस है, Muslim law, TPA, jurisprudence and law of torts, SRA registration, limitation act, negotiable instruments act, interpretation of statutes plus arbitration act, अंग्रेजी और हिंदी भी है, लैंग्वेज का पेपर भी क्लियर। लोकल लॉज 15 नहीं 16 राज्यों के हैं, कौन कौन से हैं दिखाऊंगी। 16 स्टेट्स की तैयारी एक साथ कर सकते हैं। आपको इंटरव्यू गाइडेंस, मेंटोरशिप जजेस के द्वारा मिलता है, हर महीने मॉक टेस्ट है, स्पेशल किट है, अनलिमिटेड एसआईपी है, एक साल की एक्स्ट्रा लाइव वैलिडिटी है, आपको 1500 घंटे की ऑनलाइन लाइव क्लासेस मिलती हैं, लाइव डाउट सॉल्विंग मिलती है, वन टू वन मेंटोरशिप मिलती है, प्रीलिम से लेकर के इंटरव्यू तक की, लेक्चर नोट्स डेली के hand written notes English Hindi दोनों में मिलेंगे।
क्रक्स नोट्स आपको इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलेंगे। डेली आपको एमसीक्यूज मिलेंगे 10 से 20 हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही मिलेंगे आपको। हर हफ्ते आंसर राइटिंग होगी, हर हफ्ते करंट अफेयर्स की भी क्लास होगी, मंथली करंट अफेयर्स की मैगजीन मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी रिटायर्ड जजेस के द्वारा, स्पेशल किट मिलेगी जिसमें फ्लो चार्ट्स होंगे नए क्रिमिनल लॉज के, सिलेबस होगा judiciary का, केस लॉज की बुकलेट होगी, पूरा का पूरा जीएस है, हिंदी और इंग्लिश है, ONE STOP SOLUTION है 16 स्टेट्स के लिए, 6 मॉक टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, 6 मेंस के हैं और हर महीने जो मॉक टेस्ट हैं वो अलग हैं। इंटरव्यूज की प्रिपरेशन है, सक्सेस एश्योरेंस है क्योंकि एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी है। कौन-कौन से स्टेट्स के लोकल लॉज हैं, तो भाई यूपी का है, उत्तराखंड का है, महाराष्ट्र का, बिहार का, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, दिल्ली, पंजाब, छत्तीसगढ़, हरियाणा, मध्य प्रदेश, झारखंड, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा हो गया आपका, प्लस जम्मू एंड कश्मीर भी है इसमें। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको और जानकारियाँ प्राप्त हो जाएंगी, जैसे कि आपको किस प्रकार से नोट्स मिलते हैं। तो देखिए हैंड रिटन नोट्स कुछ ऐसे कलरफुल से मिलते हैं आप सभी को, इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेंगे। और नीचे आएंगे एमसीक्यूज मिल जाएंगे आपको, और नीचे आएंगे आपको क्रक्स नोट्स मिलेंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही मिलेंगे आपको। और नीचे है आपका मोटिवेशन, जैसा मैंने आप लोगों से कहा कि क्या चाहिए हमें, तो आपकी तस्वीर चाहिए, यहाँ पर सिलेक्टेड की कैटेगरी में आपका नाम चाहिए, फोटो चाहिए, तो उसके लिए फोटो खिंचवा लीजिए और फटाफट से एनरोल कर लीजिए। देखिए अभी इसका प्राइस 32,500 है आफ्टर डिस्काउंट, लेकिन मैं बताती हूँ कितने का मिलेगा। बाय नाउ करना, ठीक है। बाय नाउ करने के बाद आपसे बोलेगा अपना अकाउंट बना लो, तो बना लेना अकाउंट, कोई बात नहीं, ठीक है। कुछ नहीं करना, मोबाइल नंबर एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी एंटर कर दीजिएगा, दैट्स इट, आपका अकाउंट बन गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऐड प्रोमो कोड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर कूपन कोड लगा देना वाई सिक्स ट्वेंटी फाइव, चाहे तो सारे लगा करके देख लेना, ठीक है। लेकिन वाई सिक्स ट्वेंटी फाइव लगाने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपको 30 महीने के लिए बैच कितने का मिल जा रहा है, छब्बीस हजार रुपए में मिल जा रहा है, 26,000 में 30 महीने के लिए, जो कि बहुत लंबा समय होता है। लाइव क्लासेस डेली की 4 घंटे की है, वन टू वन मेंटोरशिप है, हैंड रिटन नोट्स, इंटरव्यू की preparation, legal current affairs, PDF, videos, MCQs, हर एक चीज मिलेगी यहाँ पर। तो मैंने आपको जो प्रोसेस बताया, आप डायरेक्टली इससे अभी एडमिशन ले सकते हैं, या फिर अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, जानना समझना चाहते हैं, तो एक काम करना, टेलीग्राम पर, ये मेरे टेलीग्राम का ग्रुप है, ठीक है, Judiciary By Divyanshi, स्पेलिंग यही रखिएगा, सर्च कर लीजिएगा, आपको ये टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा और यहाँ पर आप मुझसे संपर्क कर लीजिएगा। एक मैसेज लिख करके भेज दीजिएगा कि मैम एडमिशन लेना है। और क्या होगा उससे, उससे ये होगा कि मैं आपका नाम और आपका मोबाइल नंबर खुद पर्सनली लूंगी और स्टडी आईक्यू की टीम को दूंगी। स्टडी आईक्यू की टीम मेरे कहने पर आपको कॉल बैक करेगी और यहाँ पर आपके जो भी सवाल होते हैं उनका निवारण करेगी। तो आप चाहें तो आप डायरेक्टली भी यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं करवाऊंगी, ठीक है। डोंट वरी अबाउट एनीथिंग, किसी चीज़ की चिंता तो करनी ही नहीं है, तैयारी करनी है, बिगिनर लेवल से करना है, करिए।
इससे अच्छा फॉर्मेट है ही नहीं तैयारी करने का, आप किसी से भी पूछ सकते हो। ब्रोशर डाउनलोड करके पूरा देखिएगा, समझिएगा। मुलाकात होगी आप सभी से पेड बैचेस में और जल्दी सिलेक्शन लीजिए। All the very best, may God bless you all.